टेस्ला के बारे में देखा था, निकोला टेस्ला, किस प्रकार से स्वामी जी ने उनको कहा था to find out an equation, जिसमें कि यह कहा गया कि matter energy are invert convertible, दोनों एक दूसरे से कन्वर्ट हो सकते हैं। परंतु निकोला टेस्ला वो इक्वेशन मिला कि नहीं पता नहीं, परंतु Swami Vivekananda के महासमाधि के तीन साल बाद ही डॉक्टर आइंस्टाइन ने वह निकाला, E is equal to M C square, ये सब लोगों को पता है। पर Einstein himself had acknowledged the contribution of Swami Vivekananda by stating that there is one Kananda. उस समय Swami Vivekananda को ये अमेरिकन न्यूज़पेपर पूरा Swami Vivekananda ऐसा बोल भी नहीं सकते थे, समझ भी नहीं सकते थे, तो उन्होंने उसको दो पार्ट में कर लिया। स्वामी को निकाल करके मिस्टर डाला और विवेकानंद के बदले विवी और कानंद, ये दो शब्द अलग अलग डाल दिया। तो मिस्टर कानंद ऐसा बोलते थे, मिस्टर कानंद, कोई कहीं मिस्टर विवेकानंद, वीवी वी आई वी अलग, और फिर कानंद के कैपिटल कानंद अलग, और कहीं कहीं mister Kanand told like this. तो आइंस्टाइन ने यही कहा, there is one Kananda, as the western papers often refer to Swami ji, who predicted, ये आइंस्टाइन कह रहे हैं, there is one one Kananda who predicted that energy and matter are interchangeable. तो स्वामी जी को बाद में यदि तीन वर्ष ज़्यादा रहते तो बहुत आनंद होता कि उन्होंने जो कहा था उसके अनुसार वो मैथमेटिकल इक्वेशन आइंस्टाइन ने निकाला। पर एक बात है कि यह जो दूसरी भी बात है ईथर के बारे में जो आइंस्टाइन ने कहा था वह भी स्वामी जी ने बहुत पहले कह दिया था। Swami Vivekananda was the first in 1895 to reject the ether theory long before Einstein. 1905 में उन्होंने जो बात कही आइंस्टाइन ने, उसी बात को अठारह सौ पंचानवे में Swami Vivekananda ने बोल दी थी। क्या बात? Ether theory long before Einstein who said that it could not explain science. Ether and theory of relativity and address delivered by Einstein on 5th May 1920 at University of Leiden in Netherlands. तो वहाँ पर फिफ्थ मई 1920 को आइंस्टाइन ने कहा था कि ether theory can not explain the universe, पर स्वामी जी ने अठारह सौ पंचानवे में ये बात कह दी थी। तो ऐसी कई बातें हैं जो स्वामी जी ने कही है, अभी उनका, उनको समझना हमारे लिए मुश्किल है, उनको समझ करके बाद में उसके अनुसार मैथमेटिकल इक्वेशन अभी लाना पड़ेगा। और उन्होंने जो वेदांत दर्शन और लेटेस्ट मॉडर्न साइंस की जो डिस्कवरी के साथ जो उनको मिलाया है, उसके ऊपर बहुत बड़ी अभी रिसर्च होनी बाकी है। परंतु यह मानो Swami Vivekananda की प्रतिभा थी कि एक आध्यात्मिक पुरुष होते हुए भी उनके he was a multifaceted personality, ऐसा सर्वांगी व्यक्-, उनका व्यक्तित्व था कि कितने प्रकार की उनकी टैलेंट्स थी। और उस समय जब Swami Vivekananda मिले, अ, नेल्सन टेस्ला को, उसी समय न्यूयॉर्क में सर विलियम थॉम्सन, जो उसको भी कि बाद में लॉर्ड केल्विन कहा जाता था, एंड प्रोफेसर हेल्महोल्ट्ज, ये भी उस समय जाने माने साइंटिस्ट थे, उनके साथ भी स्वामी जी की मुलाकात हुई थी। और एक थे जो साइंटिस्ट नहीं थे पर उनका बहुत प्रचार होता था, उनके लेक्चर के लिए तो लोग कितना रुपया देते थे, बहुत रुपया देते थे, बहुत डॉलर देते थे, मिस्टर इंगरसोल। ये इंगरसोल सारे अमेरिका में घूम रहे थे, उनके लेक्चर सुनने के लिए बहुत भीड़ हो जाती थी और ही वाज वेरी पॉपुलर। एक बार Swami Vivekananda के साथ उनकी मुलाकात हुई तो स्वामी जी को उन्होंने कहा, this earth is like an orange, I want to squeeze the orange and take every drop of it, I believe in squeezing the orange. मैं तो बस ये जो जीवन है उसका उपभोग करना मैं मान, उपभोग करने में मानता हूँ। खाओ पियो मजा करो, ये आई है पृथ्वी पर आए हैं, मौज करो, खाओ पियो मौज करो। It is like an orange, take orange को ले, juice P low, that is that, that is it, खाओ पियो मजा करो। Swami Vivekananda ने कहा, मैं भी I also believe in squeezing the orange, but I have better way of squeezing the orange. <laughs> वो उन्होंने कहा कि मैं जानता हूँ कि मैं इमॉर्टल हूँ, तो I am not in a hurry to finish all the pleasures, I got my own time, I am not attached to one family. वसुधैव कुटुंबकम, सारा विश्व मेरा परिवार है। So I am enjoying in all the bodies, I am enjoying in all the places, and I am not attached to one particular thing. तो मेरे लिए जो सभी मकानों के द्वार खुले हैं, सभी जगह मैं जा सकता हूँ। I am free like a bird. तो squeeze your orange in such a way and get every drop of it. <laughs> ये स्वामी जी ने इंगरसोल को कहा था। यह जो वेदांत दर्शन है वो और एक स्टेप आगे जाता है। वो भी कहता है ये सारी पृथ्वी है, ये भी आनंद की आनंद में है, हम भी आनंद में हैं, हमारा अमृत से पुत्र, हम आनंद के संतान हैं, आनंद करेंगे। पर ये आनंद करने का तरीका बताया स्वामी जी ने, अनासक्ति पूर्वक ईशावास्यमिदं सर्वम यत्किंच जगत्याम जगत तेन त्यक्तेन भुंजिता मा गृध कस्य सिद्धनम। वही उन्होंने स्वामी जी ने इंगरसोल को बताया कि हम इस प्रकार से एंजॉय करते हैं पृथ्वी को इन अ बेटर वे।
ये स्वामी जी ने बताया। आज हम लोग बात करेंगे कि स्वामी जी जब वहाँ पर निकोला टेस्ला को मिले थे फरवरी 1896 में, उसके पहले 1895 में स्वामी जी अठारह सौ पंचानवे में गए थे यूरोप की यात्रा में। ये आपको याद होगा कि फ्रांसिस लेगेट ने उनको कहा था हमारे मैरिज में रहना, सितंबर में उनका मैरिज था पेरिस में। तो उसी समय स्वामी जी को और भी निमंत्रण मिले इंग्लैंड से, ई टी स्टर्डी से लेक्चर के लिए, मिस मुलर के भी मिले लेक्चर। और उन्होंने भी स्वामी जी ने सोचा कि इंग्लैंड के नीचे भारतवर्ष जो था उस समय गुलाम देश था, तो इंग्लैंड में जो कि भारत को, भारत पर जो प्रभुत्व कर रहा था जो इंग्लैंड, और उस समय तो ग्रेट ब्रिटेन का सचमुच में ग्रेट माना जाता था, ऐसा माना जाता ग्रेट ब्रिटेन ऐसा ग्रेट है कि उसमें कभी सूर्यास्त होता ही नहीं था। मतलब इतने सारे देशों पर उसका राज्य था, कोई ना कोई देश में सूर्य चमकता था, यहाँ सनसेट होगा तो वहाँ सनराइज होगा। तो ब्रिटिश राज्य ऐसा था उस समय जिसमें सन, सनसेट होता ही नहीं था, मतलब हमेशा वो कहीं ना कहीं कोई ना कोई देश में सनराइज हुआ करता था। पर तो स्वामी जी चाहते थे कि जिस राष्ट्र के अंडर में इंडिया है वहाँ पर भी यह वेदांत का विचार जाना चाहिए और वहाँ पर भी वो तहलका मचाना चाहिए। तो इसलिए उन्होंने उस अपॉर्चुनिटी को ले लिया, गए वहाँ पर। पहले गए पेरिस में, पेरिस में फ्रांसिस लेगेट, बेटी लेगेट के विवाह हुआ। उसके बाद में उनको शुभकामना दे करके वहाँ से चले गए London. तो सितंबर 10 से लेकर के 26 नवंबर तक स्वामी जी London में थे और वहीं पर बहुत अच्छा उनका, उनके कई लेक्चर्स हुए, कई पार्लर मीटिंग हुए। और सबसे बड़ी उनको उपलब्धि जो हुई थी वो एक शिष्या की, वो शिष्या है Miss Margaret Noble. बाद में चलकर जो Sister Nivedita बनी, अभी अभी दो साल पहले हमने स्वामी Sister Nivedita की 150वीं जयंती बड़े पैमाने पर सारे विश्व में मनाई। तब कई नई बातों के बारे में पता पड़ा, कई नई किताबें भी प्रकाशित हुई, कई नई बातें भी पता पड़ी कि निवेदिता की जो सिस्टम, निवेदिता जो प्रदान है हम लोग अभी नहीं समझ पा रहे हैं। विशेष करके भारत के लिए जो उन्होंने किया है, उन्होंने जो बलिदान दिया है, उन्होंने जो प्रदान किया है, वो अभी तक हम लोग समझ नहीं पाए हैं। धीरे धीरे करके ये सब बातें नई नई रिसर्च होकर के आ रही है। पर ये कैसे अद्भुत बात, कैसे Miss Margaret Noble आई, किस प्रकार से ये दिव्य योजना हुई। ये Miss Margaret Elizabeth Noble, इनका जन्म हुआ 28 अक्टूबर 1867 में, अठारह सौ सड़सठ में, North Ireland में। इनके फादर थे सैमुअल रिचमोंड नोबल, वो Priest थे, और मदर थी मैरी इसाबेल नोबल।
और ऐसा कुछ हुआ कि जन्म के समय बहुत बड़ी एक आफत आई। जन्म के समय मीन्स जब Margaret का जन्म हो रहा था, तब उनकी माँ ने, मदर मैरी ने, उनकी mother, mother real mother Mary ने, उनकी माँ ने प्रार्थना की भगवान को कि भगवान यदि ये Margaret को तुम बचा दोगे तो मैं इसको तुम्हारी सेवा के लिए समर्पित कर दूंगी। अब सोचिए कैसा डिवाइन प्लानिंग, पहले से ही मानो रिजल्ट रखी गई थी वहाँ भारत के लिए, वेदांत के कार्य के लिए, Swami Vivekananda के कार्य के लिए। ये वो जन्म भी, जन्म से ही उसकी माँ, उसको मालूम भी नहीं था, पर उसके पिताजी ने कहा था। माँ को ही नहीं मालूम था कि बाद में उसको अब भारत में जाना पड़ेगा, सचमुच में मुझे उसको सेक्रीफाइस करना। वो तो उन्होंने उसको बचाने के लिए भगवान से प्रार्थना की, भगवान यदि उसको बचाओगे तो मैं तुम्हारी सेवा उसको दे दूंगी। तो उसने सोचा था उसको कॉन्वेंट में दे देगी, नन बना देगी, पर उसको ये नहीं मालूम था कि तो नन बनने के बदले भारत चले जाएगी। तो उनको कोई उस समय तो कोई आइडिया ही नहीं था, पर इतना कहा था कि ये ऐसी दिव्य योजना कि भगवान को उन्होंने ये कहा दिया था कि मैं आपकी सेवा में दूंगी। और इसलिए बाद में वो कुछ बोल नहीं पाई जब निवेदिता ने अपना सारा जीवन निवेदित कर दिया भारत की सेवा के लिए। दूसरी बात है, उनके पिताजी ये बहुत ही भले आदमी थे, ये खुद Priest थे और निवेदिता को काफ़ी उन्होंने रिलीजियस स्टडीज़ में उनको, अ, धर्म की शिक्षा में उनका बड़ा योगदान रहा। और उन्होंने यह भविष्यवाणी की थी कि निवेदिता इसको Margaret को भारत जाना पड़ेगा, ये उन्होंने भविष्यवाणी की थी। उस समय किसी को पता नहीं था कि सचमुच में एक Swami Vivekananda नाम के कोई आएंगे और उनको न्योता, उनको निमंत्रण देंगे और भारत ले जाएंगे। तो ये हुआ। और ये Miss Margaret Noble को किस प्रकार से तैयार किया दिव्य योजना की बचपन में, कि जन्म से ही, जन्म के समय ही माँ ने कहा था कि इसको मैं भगवान की सेवा में दे दूंगी। मात्र दस साल की उम्र में पिताजी की मृत्यु हो गई। बहुत बड़ा झटका लगा, बहुत बड़ा शौक था Margaret के लिए। और फिर सत्रह साल की उम्र में वह शिक्षिका बन गई, बहुत अच्छा एजुकेशन उसने लिया। और पच्चीस साल की उम्र में तो उसने अपनी स्कूल खोल दी थी विंबलडन में, खुद की स्कूल खोल दी थी। इतनी उसको प्रसिद्धि मिली और बहुत अच्छी स्पीकर थी, बहुत अच्छा राइटर थी, बहुत अच्छा राइटर थी, केवल शिक्षिका नहीं थी। और शिक्षा, शिक्षा के क्षेत्र में भी उसने बहुत सारे नए नए एक्सपेरिमेंट किए थे, सब आगे बढ़ गई थी, माने अपने करियर में बहुत सक्सेसफुल थी। उसी समय बीस साल की उम्र में उसके संपर्क में एक युवक से, एक युवक से उसका संपर्क हुआ। एक इंजीनियर था, बहुत ही भला आदमी, दूसरों की सेवा करने वाला। ठीक उसके समय उसका जो नेचर था दूसरों की सेवा करना, मानव मात्र की सेवा करना, यही उसका भी था। उसके साथ उसकी फ्रेंडशिप हुई। बाद में उन्होंने सोचा वो लोग शादी कर लेंगे, पर इसके पहले की इंगेजमेंट होता वो एकदम बीमार हो गया और फिर वो चल बसा। तो बाईस साल की उम्र में दूसरा शौक लगा।
तो ये सब उसके मन में ये सब प्रश्न थे, क्या होता है, कैसे लोग मर जाते हैं, व्हाट इज डेथ, मृत्यु के बाद होता क्या है। और ये जो प्रश्न वो वहाँ पर चर्च में नहीं कर सकती थी, फादर लोग तो उनका तो फॉर्मल एक रिलीजन था, पर ये जो फिलोसॉफिकल क्वेश्चन का उसको कोई रिप्लाई नहीं दे पाता। कितने सारे क्वेश्चन उसके मन में थे। और इसीलिए जब Swami Vivekananda जब पहली बार उनका प्रवचन उसने सुना, 10th November 1895, अठारह सौ पंचानवे 10th November को उनकी फर्स्ट मीटिंग हुई Swami Vivekananda. That was a parlour meeting, public lecture नहीं था। Lady Isabel Margesson, इनके यहाँ पर Swami Vivekananda आए थे। केवल 15-20 लोग थे और जैसा इंडियन सेटिंग में होता है ऐसा सेमी सर्कल करके बैठे थे, स्वामी जी बैठे थे एक इनफॉर्मल मैनर में। और Margaret इतनी प्रभावित हो गई, जिस प्रकार से संस्कृत के श्लोक बोलते थे, जिस प्रकार से बीच-बीच में ध्यान में चले जाते थे, शिवा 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 बोलते थे, और जिस प्रकार से उन्होंने प्रश्नों के उत्तर एक के बाद एक देना शुरू किया, और उसके बाद तो फिर कोई भी एक भी प्रवचन उन्होंने बाकी नहीं रखा। हर एक प्रवचन में Swami Vivekananda के प्रवचन में जाती थी और धीरे-धीरे पूरा उसका परिवर्तन हो रहा था, अद्भुत परिवर्तन हो रहा था। और उतने सारे प्रश्न पूछती थी। जब भी कुछ स्वामी जी बोलेंगे वो बोलेंगे हाँ वो तो ठीक है, बट उसका बट हमेशा करते थे। इसलिए स्वामी जी कभी कभी हंस करते थे, अच्छा yes madam, yes but madam, please tell your but, <laughs> ऐसा हंस करके बोलते थे। कभी ना कोई तुरंत बोले कि अच्छा आपने ये कहा बट, उनका बट हमेशा रहता था। तो स्वामी जी उसको लेकर के मजाक भी करते थे। और स्वामी जी ने एक बार कहा था, let none regret that he or she was difficult to be convinced. I fought with my master for 5 long years, that is why I am what I am. उन्होंने कहा किसी को पछतावा नहीं होनी चाहिए, किसी को दुख नहीं होना चाहिए कि क्यों उसको समझने में देर लग रही है या प्रश्नों क्यों इतना पूछ रहे हैं, क्यों इतनी जिज्ञासा है। मैंने स्वयं अपने, मैं स्वयं अपने गुरु से 5 साल तक लड़ाई किया है, मैंने 5 साल तक मैं उनके साथ वाद विवाद किया हूँ, और इसके कारण आज मैं जो हूँ मैं हूँ। तो हर एक बात पर वो समझ करके एक्सेप्ट करना चाहते थे। वो, वो भी ऐसा नहीं बोले, मैंने कभी कोई भी बात एक्सेप्ट नहीं की जब तक कि उसको ठीक से समझ नहीं लिया, उस पर वाद विवाद नहीं किया, उसको सा-, पूरी अच्छी तरह से एनालिसिस नहीं किया, विश्लेषण नहीं किया, मैंने नहीं, फिर मैं कन्विंस्ड हुआ तब फिर बात अलग है। उसी प्रकार से बोले कि मैं भी नहीं चाहता हूँ कि मेरे डिसाइपल, मेरे शिष्य, मैं जो कहूँगा वो मान लेंगे, नहीं, मेरे साथ आर्गुमेंट करो, विवाद करो, समझो अपनी बुद्धि और फिर बाद में उसको स्वीकार करो। ये अंधविश्वास या इस प्रकार से वो नहीं चाहते थे। तो ये Swami Vivekananda ने निवेदिता को पूरी छूट दी थी, Miss Margaret Noble को।
तो ये Miss Margaret Noble के लिए एक बहुत बड़ी बात हो गई और इस प्रकार से उनका जीवन परिवर्तन होगा, हुआ। और बाद में जब दूसरी बार Swami Vivekananda इंग्लैंड में विजिट में आए, तब भी उस सब लेक्चर अटेंड किया था। उस समय Swami Vivekananda को उन्होंने पूछा, एक प्रकार से उन्होंने इच्छा बताई कि मैं Swami Vivekananda के कार्य में इतना जो कार्य उसमें मैं अपना हाथ बटा सकता हूँ नहीं, इस प्रकार की इनडायरेक्ट उन्होंने इच्छा प्रकट की। और उस, उसके उत्तर में जो Swami Vivekananda जी ने जो पत्र लिखा है, अद्भुत पत्र, 7th June 1896 को, 7 जून 1896 को जो Swami Vivekananda का छोटा सा पत्र है, Swami Vivekananda ने कितने सारे पत्र, 775 लेटर्स लिखे हैं कुल पत्र, जो कि हमको अभी उपलब्ध है। उसमें से कई पत्र ऐसे हैं बहुत ही इंस्पायरिंग है, और उसमें one of the most inspiring letters जो स्वामी जी ने लिखा है वो ये इसको है, Miss Margaret को लिखा हुआ, my dear miss, my dear Miss Noble, 7 June को कहा है, my ideal indeed can be put into a few brief words, and that is to preach unto mankind their divinity within and how to make it manifest in every moment of their life. कि मेरा सारा संदेश केवल एक वाक्य में मैं बोलना, मैं उसको सारांश में बोला जा सकता है। क्या? My ideal indeed can be put into a few brief words. थोड़े शब्दों में मेरा सारा संदेश में, में कहा जा सकता है, वो है that is to preach unto mankind the divinity within. सारे मानव जाति को दिव्यता का संदेश देना कि प्रत्येक मनुष्य के भीतर में दिव्यता विराजमान है, irrespective of caste, creed, colour, religion, nationality. चाहे वो उच्च वर्ण का हो, निम्न वर्ण का हो, धनवान, धनवान हो, गरीब हो, पुरुष हो, स्त्री हो, प्रत्येक मनुष्य के भीतर में वह दिव्य आत्मा है। यह एक, एंड that is that, ये पहला। Second, and how to make it manifest in every moment of their life. और ये दिव्यता को प्रकट कैसे करना, केवल हिमालय में जाकर के नहीं, जंगल में जाकर के नहीं, संसार में रहते हुए प्रत्येक कार्य को करते हुए ये कैसे करना, ये बताना, ये मेरे जीवन का उद्देश्य है। प्रत्येक जीवन के प्रत्येक क्षण में उस दिव्यता को अभिव्यक्त कैसे करना, ये मेरे जीवन का उद्देश्य है। उसके बाद ये तो सारा उनका सारांश, उसके बारे में कभी बात करेंगे क्योंकि ये बहुत ही महत्वपूर्ण संदेश है। पर फिर बाद में स्वामी जी ने कहा, one see, one thing I clear see is daylight is this, that's misery is caused because of ignorance.
Who will give the world light? Sacrifice in the past has been the law. It will be alas for ages to come. The earth's best and bravest will have to sacrifice themselves for the good of humanity. Buddhas by the hundreds are necessary with eternal love and pity. और फिर उन्होंने कहा, awake awake great ones, the awake the great ones, the world is burning with misery. Can you sleep? Let us call and call till the sleeping gods awake, till the God within answers to the call. Awake awake great ones, the world is burning with misery. ये Swami Vivekananda ने आह्वान दिया Miss Margaret Noble का। और इस प्रकार से धीरे धीरे मिस नोबल से कैसे निवेदिता बनती है, कैसे सारा जीवन सेक्रीफाइस कर देती है, कैसे फिर भारत जाती है और किस प्रकार से नारियों की शिक्षा के लिए प्रयत्न करती है, ये सब तो अपने आप में लंबी कहानी है। पर आज हम यही कहते हैं कि Swami Vivekananda किस प्रकार से जहाँ जहाँ जा रहे थे ना मात्र प्रवचन नहीं दे रहे थे, मनुष्यों को तैयार कर रहे थे। Man making is my mission, इस प्रकार से मनुष्यों को तैयार कर रहे थे। इसके बाद की चर्चा बाद में करेंगे, आज यही समाप्त करें। ओम शांति शांति शांति। हरि ओम तत्सत। श्री रामकृष्णार्पणमस्तु।